तो देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को क्या कहा जा रहा है और ये telescope के रिगार्डिंग एक क्वेश्चन है। तो इसमें यह है कि एक telescope है जिसकी objective lens यहाँ पे दिया हुआ, objective lens ten centimetre diameter का, situated at a distance one kilometre from the two object. मतलब जो objective lens है वो एक किलोमीटर के डिस्टेंस पे सिचुएटेड है फ्रॉम the two object. ये आपको क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। अब ये कहता है the minimum distance between this two object for which can be resolve by the telescope when lambda जो है वो five thousand angstrom of order, मतलब किस ऑर्डर का किस ऑर्डर के आसपास लगभग ऑब्जेक्ट हो तो जो telescope है वो रिजॉल्व कर देगा, ठीक ना। तो अगर मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा यहाँ से, तो बेसिकली इस क्वेश्चन को जो ऑब्जेक्टिव है उसकी हमें ये आनी चाहिए कि रिजॉल्विंग जो है, आ, अगर तुम यहाँ से देखोगे, एक मिनट, हाँ चलो अब इसको अगर मैं सॉल्व करूँ तो सबसे पहले हम अपने पास से जो ऑब्जेक्टिव है, this is the objective lens, और objective lens से दो दोनों ऑब्जेक्ट है, this is the object O one और यहाँ पर ऑब्जेक्ट ओ टू है, ठीक ना। और ये जो ऑब्जेक्ट ओ वन है ओ टू है, इनके बीच का सेपरेशन x ये पूछा जा रहा है, ठीक ना। x की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। तो यहाँ से जो अगर कोई रे आती है ऐसे objective lens, यहाँ से objective lens, तो ये वाली जो है यहाँ पे फोकस करती है, तो this angle is, मान लो डी थीटा है, तो डी थीटा I hope कि आप पढ़े होगे यहाँ से, ठीक है ना। डी थीटा एंगुलर रिजोल्यूशन का फार्मूला आप पढ़े होगे, तो one point two two lambda upon D के इक्वल होता है ये वाली चीज़। तो अगर आप देखोगे यहाँ से, दूसरी बात ये है कि लीनियर, अगर ये रेडियस are है, this is the radius R, यहाँ से ऑब्जेक्ट वन किलोमीटर पे है, तो हमें लीनियर डिस्टेंस एक्स, एक्स जो है वो आर के, के इक्वल होगा, और आर के इक्वल टू होता है एंगल मल्टीप्लाइड बाई यहाँ से रेडियस के इक्वल होगा। तो एंगल कितना होगा, एंगल यहाँ से होगा डी थीटा, रेडियस होगा आर, और डी थीटा तुम पहले ही निकाल चुके one point two two lambda, और यहाँ से आर से मल्टीप्लाई करें diameter diameter of the object. ये एक्स का कैलकुलेशन है। अब कुछ नहीं करना है, इसमें हमें वैल्यू निकाल देना, separation one point two two यहाँ से लैम्डा जो है वो फाइव थाउजेंड एंगस्ट्रॉन और टेन की पावर माइनस टेन मीटर, जो रेडियस है वो देखो एक किलोमीटर है, तो वन किलोमीटर मीटर में कन्वर्ट करोगे टेन की पावर थ्री, और diameter of lens ten centimetre, centimetre को मीटर में टेन की पावर माइनस टू मीटर। तो पूरा जब इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा लगभग Six point one into ten की पावर माइनस थ्री यहाँ से मीटर, या यह आ जाएगा सिक्स पॉइंट वन मिलीमीटर, ठीक है ना। तो मिलीमीटर सिक्स पॉइंट, अगर सही से देखोगे तो कोई भी इसमें से सही नहीं है, लेकिन ऑर्डर आसपास इसके होना चाहिए। तो ये फाइव मीटर ज़्यादा, ये फाइव मीटर बहुत ही ज़्यादा, ये फाइव सेंटीमीटर और ये जो फाइव मिलीमीटर है, सी ऑप्शन लगभग लगभग सही है।